नमस्कार दोस्तों, हमारे एक और वीडियो में आपका स्वागत हैं। आपने किचन में अलग-अलग तरह के बरतन देखे होंगे और इस्तेमाल भी किये होंगे। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि ये बरतन कैसे बनाय जाते हैं। ये जानने के लिए ये वीडियो अंत तक जरूर देखे और अपने मित्रों में परिवार के साथ इस वीडियो को शेयर भी जरूर करें। सबसे पहले मेटल को पंचिंग प्रेस मशीन से राउंड सेप में काट जाता है। उसके बाद राउंड प्लेट को प्रेस मशीन में पतेली का आकार दिया जाता है। उसके बाद पतेली के बेस को लगाया जाता है। और गर्म करके उसको जिपकाया जाता है। झाल कि माल को प्रेस में पतेली के बाद जाता है। उसके बाद रोबोट की मदद से तैयार हुए बर्तन को ग्राइंड किया जाता है जिससे बर्तन की सथय चमकदार हो जाती है बर्तन की अंदर और बाहर की सथय को भी चमकदार बना जाता है बर्तन की सथय को भी चमकदार बना जाता है तैयार हुए बर्तन को आगे पैकिंग के लिए भिज दिया जाता है दोस्तों अब देखते हैं केतली केस्ते बना जाती है सबसे पहले केतली के नाली को गर्म करके उस पर लगाया जाता है उसके बाद रोबोट की मदद से केतली की पॉलिशिंग की जाती है झाली के लिए बाद देखते हैं के लिए जाता है छी के लिए बाद प्रश भी जाता है झाली के लिए जाता है झाली के बाद भी जाती है झाली के अजाता है झाल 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 और इसपोर्ट वेल्डिंग की मदद से केतली के नाले को वेल्डिंग किया जाता है उसके बाद केतली के हैंडल को लगाया जाता है अब आपकी केतली तयार है दोस्तों यहीं फ्रक्टरी के दूसरे हिस्से में इलेक्टरिक केटल को भी बनाया जाता है और फ्रक्टरी में फ्राइंग पैन को भी बनाया जाता है झाले के बनाया जाता है झाले के बनाया जाता है दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि हमारे घर में इस्तिमाल होने वाले बरतन को केस से बनाया जाता है वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और लाइक भी जरूर करें अगर आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो की नीचे वाला लाल बटन को दबा कर चैनल को सब्सक्राइब अवस्य कर लवें और बैल आइकन को दबा के हमारे नए वीडियो की नोटिफिकिसन तुरंत पाएं मैं आपको मिलता हूँ एक और वीडि कर दो दोल्स, इसाल गारा वीडियो कान सबास भीक मैं य कुझ थ। कर दो कर दो